हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज हम विज्ञान कार्यपुस्तिका के पहले पाठ पर चर्चा करते हैं। पहला पाठ है इसमें भोजन यह कहाँ से आता है। इसमें देखेंगे कि ऊपर लिखा हुआ है, जो चीज़ें तुम खाते हो उनमें से कुछ चीज़ों के चित्र व नाम नीचे दिए गए हैं। क्या तुम बता सकते हो कि ये चीज़ें किससे बनी हैं और किन से मिलती हैं? ठीक है बच्चों, देखिएगा सबसे पहले क्रम खाद्य सामग्री। इसमें रोटी का चित्र बना हुआ है। रोटी किससे बनती है? हाँ, आटे से। और आटा हमें कहाँ से मिलता है? गेहूं, चना, बाजरा इत्यादि। इसमें ये लिख लेंगे। और ये कहाँ से मिलते हैं? अगले कॉलम में प्राप्ति स्रोत जंतु एवं पौधे। कहाँ से मिलते हैं? जंतुओं से या पौधों से? यहाँ लिख लेंगे हम पौधे। अब आते हैं नीचे, आमलेट। देखिए आमलेट गर्मा गर्म आप निकल रही है। आमलेट किससे बनती है? यहाँ पदार्थ जिनसे बनी है इस कॉलम में लिखेंगे अंडा, मसाले व तेल। हाँ, प्याज, टमाटर इत्यादि भी। और ये हमें कहाँ से मिलते हैं? अंडा जंतुओं से, और मसाले, तेल इत्यादि ये हमें पौधों से मिलते हैं। तो इस कॉलम में ये भर लेंगे। और आगे नीचे तीसरा कॉलम देखते हैं, अचार। अचार प्यारे बच्चों किन किन चीज़ों से बनता है? आम, मिर्च, नींबू इत्यादि। हाँ, इसमें तेल भी मिलाते हैं। ये सब चीज़ें हमें कहाँ से मिलती हैं? पौधों से। अगले कॉलम में पौधे भर लेंगे। उससे नीचे देखिएगा शक्कर। शक्कर किस चीज़ से बनती है? चीनी, गुड़, इनसे बनती है। और ये सब हमें कहाँ से मिलते हैं? पौधों से, जैसे गन्ना, चुकंदर। ठीक है बच्चों, तो पहला प्रश्न हमारा पूरा हो चुका है। दूसरा प्रश्न देखिए, इनके अलावा और चीज़ों के भी चित्र बनाओ जो तुम खाते हो और लिखो कि वह किन से बनती हैं। देखिए इस प्रश्न का एक भाग इधर है और चित्र बनाने का जो है स्थान अगले पृष्ठ पर दिया गया है, अगले पेज पर। तो इसमें लिखेंगे इनके अलावा आप चावल खाते हैं जो पौधों से प्राप्त होता है, फल सब्जियां खाते हैं जो हमें पौधों से प्राप्त होती हैं, हम दूध पीते हैं जो जंतुओं से मिलता है। तो यही इन दो खाली पंक्तियों में लिख देंगे। हम चावल खाते हैं जो पौधों से प्राप्त होता है, हम फल सब्जियां खाते हैं ये भी पौधों से प्राप्त होती हैं, हम दूध, दही, पनीर आदि खाते पीते हैं जो हमें जंतुओं से मिलता है। ठीक है बच्चों, और सामने जो खाली स्थान है अगले पृष्ठ पर, इस पर इनमें से कुछ चीज़ों के आप चित्र बना दें। पेज नंबर दो पर अगली गतिविधि के रूप में ही एक खाली थाली का चित्र बना हुआ है। इसमें सभी बच्चे अपनी मनपसंद खाने की चीज़ों के नाम भरेंगे। रोटी, पूरी, खीर, चूरमा, लड्डू, सेब, आम, फल, जो भी जिसको पसंद है वो इसमें नाम भर दें, केवल लिखना है।
और इसी में नीचे देखिएगा, नीचे एक सारणी बनी हुई है। देखिए क्या लिखा है इसमें, क्या तुमने कभी सोचा है कि तुम जो चीज़ें खाते हो उनमें से कौन-कौन सी चीज़ें पौधों से प्राप्त होती हैं और कौन-कौन सी जंतुओं से? सोचकर इनके नाम नीचे दी गई सारणी में भरें। देखिएगा क्रम संख्या एक दो तीन चार, और पहली कॉलम में, पहले कॉलम में लिखना है पौधों से मिलने वाली चीज़ें। इनमें लिख देंगे ऊपर एक नंबर चावल, दालें, गेहूं, बाजरा, फल जैसे आम, केला आदि, ये भी पौधों से मिलते हैं। सब्जियां जैसे टमाटर, आलू, बैंगन इत्यादि, ये भी हमें पौधों से मिलती हैं। और दूसरे कॉलम में जंतुओं से मिलने वाली चीज़ों के नाम लिखने हैं, जैसे शहद, दूध, घी, दही, पनीर, अंडा, मांस। विज्ञान कार्यपुस्तिका के पहले पाठ की दो गतिविधियां हम पूरी कर चुके हैं और शेष गतिविधियों के लिए मिलते हैं बच्चों अगले पाठ में। Thank you, मिलते हैं फिर, तब तक बाय।